नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel crack Uppcs में। दोस्तों ro ARO की मुख्य परीक्षा 17 फरवरी से प्रस्तावित है और इलाहाबाद हाईकोर्ट एआरओ की परीक्षा भी 24 फरवरी को प्रस्तावित है, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आ गया है कि परीक्षा 24 फरवरी को होगी। दोस्तों, इस वीडियो में हम जियोग्राफी के महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल कर रहे हैं, जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण प्रश्न है और पिछली बार परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। तो यह वीडियो निश्चित ही आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगा। ये विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए ज्योग्राफी के प्रश्नों का पहला पार्ट है। दोस्तों, अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो वह हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल के माध्यम से रोज़ रात को नौ बजे एआरओ की परीक्षा के लिए जीएस का टेस्ट, लाइव टेस्ट होता है। आप लोग उस टेस्ट में शामिल हों और अपनी तैयारी को देखिए कि आपकी तैयारी कितनी अच्छी चल रही है। निश्चित रूप से टेस्ट जो है वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आइए देखते हैं, पहले दिया गया है कि पहाड़ी जातियों का पश्चिम से पूर्व का सही क्रम क्या है, ये आपको बताना है कि पश्चिम से पूर्व में कौन सा क्रम सही है। तो इसका सही क्रम है वो है गारो, खासी, जयंतिया और नागा। ये पश्चिम से पूर्व का सही क्रम है। ये यूपी पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2017 में पूछा गया प्रश्न है। आगे देखते हैं, ब्राज़ील में विशाल कहवा बागानों को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है फजेंडा। ब्राज़ील के विशाल कहवा बागानों को फजेंडा कहा जाता है। ये भी यूपी पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2017 में पूछा गया था। ये जलप्रपात है किस नदी पर है, ये सुमेलित है, देख लीजिए। दूध सागर जलप्रपात जो है वो मांडवी नदी पर है। डुडुमा जलप्रपात जो है वो मच्छकुंड नदी पर है। गोकाक जलप्रपात जो है ये घटप्रभा नदी पर है और जोग जलप्रपात जो है ये शरावती नदी पर है। ये भी यूपी पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2017 में पूछा गया प्रश्न है। कौन सी पर्वत श्रृंखला भारत में प्राचीनतम है? तो भारत की जो प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है वो है अरावली पर्वत श्रृंखला है। ये भी छत्तीसगढ़ पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। आगे है कि गोविंद बल्लभ सागर बांध जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। ये भी छत्तीसगढ़ पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो खेतड़ी तांबे के लिए प्रसिद्ध है। ये भी छत्तीसगढ़ प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। सरहुल त्यौहार कौन सी जनजाति मन, मनाती है या सरहुल त्यौहार कौन सी जनजाति मनाते हैं? तो ये जनजाति है उरांव। ये छत्तीसगढ़ पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था।
आगे देखते हैं, किस वर्ष केंद्रीय जल आयोग ने सिंचाई अनुसंधान एवं प्रबंध संगठन की स्थापना की थी? प्रश्न है कि किस वर्ष केंद्रीय जल आयोग ने सिंचाई अनुसंधान एवं प्रबंध संगठन की स्थापना की? तो ये उन्नीस सौ चौरासी में की थी। छत्तीसगढ़ पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। आगे कौन सी नदी विभ्रंश घाटी से प्रभावित होती है? तो वो है ताप्ती नदी जो है वो विभ्रंश घाटी से या विभ्रंश घाटी में प्रभावित होती है। छत्तीसगढ़ पीसीएस में प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। आगे भारत में नीली क्रांति से संबंधित है, तो नीली क्रांति जो संबंधित है वो मत्स्य उद्योग से संबंधित है। ये भी छत्तीसगढ़ प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। पर्यावरण के अवयवों की प्रकृति कैसी होती है? तो यह एक दूसरे से परस्पर अंतर संबंधित होती है। पर्यावरण के अवयवों की प्रकृति एक दूसरे से परस्पर अंतर संबंधित होती है। ये सहायक कुल सचिव एमपी में पूछा गया परीक्षा में 2018 में। आगे की कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो औद्योगिक दुर्घटना जो है वो प्राकृतिक आपदा नहीं है। ये सहायक कुल सचिव एमपी परीक्षा 2018 में भी पूछा गया था। आगे कि भारत में पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष बनाया गया था? वर्ष उन्नीस सौ छियासी में बनाया गया था। यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि भारत में पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष बनाया गया, या पूछा जाता है कि कब पारित हुआ, तो ये वर्ष उन्नीस सौ छियासी में पूछा गया था। ये उत्तर प्रदेश में भी बहुत बार पूछा जा चुका है। सहायक कुल सचिव एमपी परीक्षा 2018 का प्रश्न है। भारत में जैव विविधता हॉटस्पॉट पाए जाते हैं, तो जैव विविधता हॉटस्पॉट कहाँ पाए जाते हैं? पश्चिमी घाट में पाए जाते हैं, उत्तर पूर्वी हिमालय में, उत्तर पूर्वी भारत में पाए जाते हैं और पूर्वी हिमालय में पाया जाता है। ये भारत में जैव विविधता हॉटस्पॉट, ये सहायक कुल सचिव एमपी 2018 में पूछा गया था। आगे है जारवा जनजाति पाई जाती है, तो जारवा जनजाति वो है निकोबार में पाई जाती है। छत्तीसगढ़ पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2018 2016 में पूछा गया था। आगे देखते हैं, विश्व की सबसे लंबी बलुआ पत्थर की सुरंग क्रेमपुरी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये मेघालय राज्य में स्थित है। कि भारत की सबसे लंबी बलुआ पत्थर की सुरंग क्रेमपुरी ये मेघालय राज्य में स्थित है। बैंक ऑफ इंडिया क्रेडिट अधिकारी परीक्षा 2018 में पूछा गया प्रश्न है। आगे देखते हैं, सेला दर्रा अवशिष्ट है। सेरा, सेला दर्रा जो है वो हिमाचल अरुणाचल प्रदेश में अवशिष्ट है। बैंक ऑफ इंडिया क्रेडिट अधिकारी परीक्षा 2018 में पूछा गया था। आगे कालेश्वरम लिफ्ट सिंचाई परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो ये तेलंगाना में स्थित है। ये भी बैंक ऑफ इंडिया के परीक्षा में पूछा गया था। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय शर्करा संस्थान स्थित है, ये कानपुर में स्थित है। ये भी बैंक ऑफ इंडिया के पेपर में पूछा गया था कि उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय शर्करा संस्थान कहाँ पर स्थित है, तो वो कानपुर में स्थित है।
खोदरीबा क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है, तो खोदरीबा क्षेत्र जो है वो तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है। ये उद्योग निरीक्षक एसएससी परीक्षा राजस्थान में पूछा गया था। नाथरा का पाल में किस खनिज का भंडारण है? तो नाथरा का पाल में लौह अयस्क का भंडारण है। ये उद्योग निरीक्षक एसएससी परीक्षा राजस्थान में भी पूछा गया था। सेई परियोजना का संबंध है, किस बांध से सेई परियोजना का संबंध था वो आपको बताना था, तो ये था जवाई बांध से सेई परियोजना का संबंध है। ये भी उद्योग निरीक्षक एसएससी में पूछा गया है। भारतीय मानक देशांतर भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? तो ये पाँच राज्यों से भारतीय मानक देशांतर भारत के पाँच राज्यों से गुजरती है। ये सहायक अध्यापक परीक्षा में पूछा गया है। विश्व वन्य जीव कोष द्वारा अपने प्रतीक के रूप में अपनाया गया पशु है, यह है पांडा। ये भी बहुत बार पूछा जाता है कि विश्व वन्य जीव कोष द्वारा अपने प्रतीक के लिए कौन सा जीव अपनाया गया है, तो यह है पांडा। ये भी उत्तर प्रदेश की सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में पूछा गया था। आगे सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह है, तो वो है बृहस्पति है कि सौर परिवार का जो सबसे बड़ा ग्रह है वो बृहस्पति है और सबसे ज़्यादा उपग्रहों वाला ग्रह भी बृहस्पति है। आगे देखते हैं भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है, तो भारत का सबसे लंबा बांध जो है वो हीराकुंड बांध है जो महानदी पर बनाया गया है। ये यूपी ट्रिपल एस सी अवर अभियंता परीक्षा 2016 में पूछा गया था। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है, तो भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी जो है वो अनाईमुड़ी है। ये भी यूपी ट्रिपल एस सी अवर अभियंता 2016 में पूछा गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार पूछा जाता है कि भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो वो है अनाईमुड़ी। आगे है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है, तो वो है बिहार। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य जो है वो बिहार है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। जब 2001 वाली जनगणना में पश्चिम बंगाल था, जो इस बार 2011 की जनगणना में दूसरे नंबर पर है सर्वाधिक जनघनत्व में। अगला प्रश्न है किस राज्य में वन क्षेत्र सर्वाधिक है, तो वो है मध्य प्रदेश में वन क्षेत्र सर्वाधिक है। और कई बार ये प्रश्न बनता है कि किस राज्य में वन क्षेत्र प्रतिशत सर्वाधिक है, तो वो है मिजोरम है, और केंद्र शासित की बात होगी तो वो लक्षद्वीप है। अगला प्रश्न है, सुमेलित करना है दोनों को, सूची एक से सूची दो से। ब्रह्मगिर पहाड़ी उद्गम क्षेत्र किस नदी का है, तो ये कावेरी नदी का है। वेरीनाग सोता या झरना किसका है, ये झेलम नदी का उद्गम क्षेत्र है। महाबलेश्वर कृष्णा नदी का उद्गम क्षेत्र है। और छोटा नागपुर का पठार जो है वो स्वर्ण रेखा नदी का उद्गम क्षेत्र है। ये भी उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। आगे वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में विश्व पर्यावरण सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया था, तो ये क्योटो में आयोजित किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे विश्व पर्यावरण सम्मेलन क्योटो में आयोजित किया गया था। उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था।
अगला है, लाल सागर एक उदाहरण है किस प्रकार की द्रोणिका? तो ये अच्छी द्रोणी का एक उदाहरण है लाल सागर, जो है ये प्रारंभिक परीक्षा यूपीपीसीएस की 2017 में पूछा गया था। आगे राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? तो राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना उन्नीस सौ निन्यानवे से 2000 में प्रारंभ की गई थी। उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्न राज्यों में से किस राज्य में न्यूनतम लिंग अनुपात है? तो वो है हरियाणा की 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में न्यूनतम लिंग अनुपात है? तो ये है हरियाणा। और शिशु लिंगानुपात भी हरियाणा में ही न्यूनतम है। ये उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। आगे कौन सी गैसें ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है? तो सबसे ज़्यादा है carbon dioxide, methane, nitrous oxide और जलवाष्प जो है वो ग्रीन हाउस के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, जो carbon dioxide, methane, nitrous oxide और जलवाष्प। उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। फिर आगे उत्तराखंड में बांज बुरांस के पौधे हैं, इनकी विशेषता क्या है? समशीतोष्ण वनों की विशेषता है। उत्तराखंड के बांज बुरांस के पौधे हैं समशीतोष्ण वनों की विशेषता वाले। ये उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। आगे फसल है, सुमेलित है कि एक तरफ फसल दिया गया है, दूसरी तरफ उसका सर्वाधिक उत्पादक राज्य जो दिया गया है वो जूट का जो सर्वाधिक उत्पादन होता है वो पश्चिम बंगाल में होता है। चाय का सर्वाधिक उत्पादन जो असम में होता है, गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन जो उत्तर प्रदेश में होता है और रबर का सर्वाधिक उत्पादन केरल में होता है। ये आर ओ आर ओ की प्रारंभिक परीक्षा 2017 में पूछा गया था। आगे देखते हैं, ये घास के एक तरफ मैदान दिए गए हैं, दूसरी तरफ कहाँ पर स्थित है वो है। तो बेल्ट जो होता है ये घास का मैदान दक्षिण अफ्रीका में पाया जाता है और डाउन्स जो होता है घास का मैदान ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है कि घास का मैदान सुमेलित करने के लिए दे दिया जाता है, यह पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित घास, निम्न घास का मैदान कहाँ पर स्थित है। बेल्ट जो है वो दक्षिण अफ्रीका में है और डाउन्स जो है ऑस्ट्रेलिया में है। और है चुक्विकामाटा या चिली किस खनिज के लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो चिली जो है वो तांबे के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पर है। तो चिली जो है वो तांबे के उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। ये आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा 2017 में पूछा गया था। राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवंशिक विविधता का रख रखाव किया जाता है, तो ये किया जाता है इन सीटू संरक्षण द्वारा। राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवंशिक विविधता का रख रखाव इन सीटू संरक्षण द्वारा किया जाता है। उत्तर प्रदेश उत्तराखंड प्रारंभिक परीक्षा पीसीएस की 2016 में पूछा गया था। भारतवर्ष का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारतवर्ष का जो प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है वो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। ये उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था और लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश में भी बहुत बार पूछा जा चुका है कि भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है। आगे है, नासा का अंतरिक्ष यान कैसिनी किस ग्रह के मिशन पर है? नासा का अंतरिक्ष यान कैसिनी किस ग्रह के मिशन पर है? तो यह शनि ग्रह के मिशन पर नासा का अंतरिक्ष यान कैसिनी है। यह भी उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। समानांतर फसल का उदाहरण क्या है? गेहूं और सरसों साथ में बोई जाती है, रबी की दोनों फसल है, तो यह समानांतर फसल का उदाहरण है। उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। आगे है, बथुकम किस राज्य का पर्व है? तो बथुकम जो है वो तेलंगाना राज्य का पर्व है। ये उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में ये भी पूछा गया था। आगे है, दक्षिण भारत की सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत किसे माना जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि दक्षिण भारत में सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत किसे माना जाता है, तो वो माना जाता है सर आर्थर कॉटन को। ये उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में ये भी पूछा गया था। आगे की कौन सी प्राचीन वलित पर्वत नहीं है? तो एंडीज पर्वत जो है वो प्राचीन वलित पर्वत नहीं है। उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में ये भी प्रश्न पूछा गया था। आगे देखते हैं कि मूल स्थल रूप कौन सा है? तो ज्वालामुखी शंकु जो होता है वो मूल स्थल रूप होता है। उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है, तो सर्वाधिक तटीय अपरदन किससे होता है? वो होता है लहरों से होता है। ये भी उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। फिर आगे वायुमंडल में सबसे निचली परत कौन सी है? तो वायुमंडल में सबसे निचली परत जो है वो क्षोभ मंडल है। जो आकाश की जो वर्षा वर्षा होती है वो इसी मंडल से होती है। ये भी प्रश्न बनता है कि समस्त आकाशीय घटनाएँ जो है किस मंडल में होती हैं, तो वो क्षोभ मंडल में होती हैं। और एक प्रश्न बनता है कि वायुयान उड़ाने के लिए आदर्श दशा पाई जाती है, तो वो समताप मंडल में पाई जाती है। एक प्रश्न ये भी बनता है कि रेडियो तरंगों का परिवर्तन कहाँ पे होता है, तो वो आयन मंडल में होता है। आगे बढ़ते हैं, पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि लगभग कितनी है? तो पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि जो है वो चालीस हज़ार किलोमीटर है। ये भी उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 का प्रश्न है। कौन सी धारा प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? तो वो है कनारी धारा जो है वो प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है। ये उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है। आगे देखते हैं, समय की प्राकृतिक इकाई नहीं है, तो समय की प्राकृतिक इकाई मानक समय जो है वो समय की प्राकृतिक इकाई नहीं है। उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। आगे है कि स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज जो है वो राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना से संबंधित है। स्वर्णिम चतुर्भुज ये बिहार पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। भारत में द्रविड़ प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है? भारत में द्रविड़ियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है? तो ये दक्षिण भारत में मुख्यतः पाई जाती है द्रविड़ जनजाति दक्षिण भारत में। बिहार पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था। किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट से मिलता है, या पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन स्थल कौन सी पहाड़ी है? कई बार ऐसे प्रश्न बन के आता है। तो यह है नीलगिरी पहाड़ी। ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये बिहार पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया था।
आगे देखते हैं कि मिट्टियों की जल धारण क्षमता का घटता हुआ क्रम आपको बताना है कि मिट्टियों की जल धारण सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी जल धारण करती है और सबसे कम कौन सी करती है। तो सबसे ज़्यादा जो जल धारण क्षमता है वो मृत्तिका की है, फिर उसके बाद गाद की है और सबसे कम जो है वो बालू की ही। आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा 2017 में पूछा गया था। सही सुमेल एक तरफ संस्थान दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनकी अवशिष्ट दी गई है कि वो कहाँ पर स्थित हैं। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान ये वाराणसी है। कभी-कभी आ जाता है कि भारतीय शाक भाजी अनुसंधान संस्थान लिख के आ जाता है सब्जी की जगह, तो दोनों एक ही चीज़ है, वाराणसी में स्थित है। केंद्रीय उपोष्ण उद्यान अनुसंधान संस्थान लखनऊ में स्थित है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान ये भी लखनऊ में स्थित है। और भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान ये कानपुर में स्थित है। दलहन अनुसंधान संस्थान बहुत बार पूछता है, बहुत बार पूछा जा चुका है कि ये कहाँ पर स्थित है। ये चारों बहुत महत्वपूर्ण संस्थान है कि इनके अवशिष्ट कहाँ पर है और अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। एक दो परीक्षा छोड़ के हर परीक्षा में नियमित रूप से इनका प्रश्न का पूछा जाना तय लगभग तय रहता है। ये आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा 2017 में पूछा गया था। दिए गए तथ्य एवं कथन कारण सही उत्तर है। कथन दिया गया है मिट्टी की प्रजाति में मृत्तिका अधिकतम जल धारण करती है और मृत्तिका के रंध्रांश बड़े आकार में पाए जाते हैं। तो ये वाला ये वाला सही है कि मिट्टी की, की प्रजातियों में मृत्तिका अधिकतम जल धारण करती है, ये सही है। और मृत्तिका में रंध्र रंध्राकाश बड़े आकार में पाए जाते हैं, ये असत्य है, क्योंकि इसके जो रंध्र होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं। मृत्तिका में जो रंध्र पाए जाते हैं वो छोटे होते हैं, इसलिए ये वाला कथन असत्य है। तो इसका जो उत्तर है वो ए सत्य है, किंतु आर असत्य है। ये आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा 2017 में ये भी पूछा गया था। आगे है एक तरफ बांध दिया गया है, एक तरफ नदी दिया गया है, सुमेल है वो कि दुलहस्ती बांध जो है वो चिनाव नदी पर बना है, गांधी सागर बांध जो है चंबल नदी पर बना है, उकाई परियोजना जो है यह उकाई बांध जो है वो तापी नदी पर स्थित है और तवा परियोजना तवा नदी पर स्थित है। एक बार बांध है, एक तरफ नदी दी गई है कि दुलहस्ती बांध जो है वो चिनाव नदी पर है, गांधी सागर बांध जो है चंबल नदी पर है, उकाई बांध जो है वो तापी नदी पर है और तवा बांध जो है वो तवा नदी पर है। ये आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा 2017 में पूछा गया प्रश्न है। एक तरफ घास के मैदान है, एक तरफ देश है, ये भी सुमेलित है। पंपाज घास का मैदान जो अर्जेंटीना में पाया जाता है और पुस्टैज घास का मैदान जो है वो हंगरी में पाया जाता है। घास का मैदान से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और इससे प्रश्न अक्सर परीक्षाओं में घास के मैदान को लेकर बनते ही बनते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो का हम अगला पार्ट कल लेके उपस्थित होंगे। और दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। धन्यवाद दोस्तों।